नमस्कार, आप देख रहे हैं Gbn24 News और मैं हूं आपके साथ ममता मिश्रा। घनी आबादी के बीच पटाखों के भंडार को लेकर प्रशासन हुआ सख्त। शहर कोतवाली क्षेत्र में छापे की कार्रवाई कर लाखों का पटाखा किया बरामद। पटाखा व्यवसायियों में मचा हड़कंप। देखिए इस पे हमारी एक खास रिपोर्ट। सरकार के निर्देश के बावजूद घनी आबादी में पटाखों की दुकान और भंडारण किए जाने का प्रसाद ने छापामारी की कार्रवाई करते हुए एक दुकानदार की दुकान और गोदाम में लाखों रुपए का पटाखा बरामद किया। नगर मजिस्ट्रेट, सीओ सिटी और फायर ऑफिसर के संयुक्त कार्रवाई में भारी मात्रा में कई कार्टूनों में रखे हुए पटाखे को जब्त किया गया। सीओ सिटी ने बताया कि सरकार के निर्देश और प्रशासन के बार-बार चेतावनी के बाद भी पटाखा व्यवसायी घनी आबादी के बीच पटाखा बेचने में मान नहीं रहे, जिसके बाद उनके खिलाफ कार्रवाई की गई और आगे भी कार्रवाई की जाती रहेगी। दिवाली पर पटाखा बेचने के लिए खुले में तीन मैदान को चिन्हित किया गया, जहां पर अस्थायी लाइसेंस लेकर दुकानदार पटाखा की दुकान लगा सकते हैं। Gbn24 के लिए मिर्जापुर से वसीम की रिपोर्ट।
ये थाना कोतवाली शहर में धुंधी कटरा जगह पड़ती है। आज सूचना मिली थी कि एक विकास केसरवानी के पास भारी मात्रा में पटाखे रखने की सूचना मिली थी। इस सूचना पर मैं और सिटी मजिस्ट्रेट और सीएफओ और एफएसओ, इंस्पेक्टर कोतवाली सिटी सभी लोग संयुक्त टीम बनाकर जांच करने के लिए गए थे। उस दौरान हम लोगों ने जांच के दौरान छापेमारी की गई तो उसमें काफ़ी विकास केसरवानी के पास काफ़ी भारी मात्रा में पटाखों की बरामदगी की गई है। ये पटाखे दुकानों से विकास केसरवानी के और उनके आवास से बरामद किए गए हैं, जबकि आबादी के क्षेत्र में पूरी तरह बताया गया है, सबको निर्देशित भी किया गया है और जो है मीटिंग करके भी बताया गया है कि किसी भी प्रकार का जो है भंडारण नहीं किया जाएगा। फिर भी जो है ये भंडारण किया गया है। हम लोगों ने छापेमारी के दौरान काफ़ी भारी मात्रा में बरामदगी किया है। इस संबंध में प्रभारी निरीक्षक को बताया गया है और जो भी नियमानुसार कार्रवाई होगी अग्रिम विधिक कार्रवाई की जाएगी।
कितनी मात्रा में जो पटाखा पकड़ा गया उसकी कीमत क्या है, कितना है?
लाखों में है। अब जो है कितनी है इसकी जांच करके और क्लियर होंगी, लेकिन यह है कि दो लाख ऐसे इसके करीब होगी लगभग।
अच्छा, ये दुकानें जो हैं, तो अभी आपने बताया कि दुकान पे कार्रवाई, कई दुकानें शहर क्षेत्र में इस तरीके से भंडारण भी कई जगह पे किया गया है, तो क्या आप लोगों की प्रक्रिया ये चलती रहेगी, जांच और निरीक्षण और छापेमारी?
हाँ, ये हम लोगों को जो आज सूचना मिली थी उसकी उस, उसमें हम लोग जांच में इसी भंडारण को रोकने के लिए कि आबादी क्षेत्र में किसी प्रकार का कोई भी भंडारण नहीं किया जाएगा। इसी सूचना पर हम लोग जो है कोई सूचना मिली थी, उस पर हम लोग आज छापेमारी किए हैं, जांच किए हैं और ये लगातार अनवरत चलती रहेगी और जो भी आबादी क्षेत्र में भंडारण करेगा उसके खिलाफ नियमानुसार विधिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
अच्छा, ये जो लाइसेंस जो पटाखा ये लोग जो दीपावली त्यौहार है तो कैसे ये लोग पटाखा बेचेंगे, जो दुकानदार हैं उनके लिए क्या व्यवस्थाएं आप लोगों की तरफ से दी जा रही हैं?
हाँ, उनके लिए अभी जो है जीआईसी के सामने ग्राउंड है, बीएलजे ग्राउंड और सिटी क्लब के ग्राउंड है, उस पर नियमानुसार अनुमति ले करके अस्थायी लाइसेंस ले करके वहाँ पर दुकान लगा जो है पटाखों की लगा सकते हैं। और उसमें हम लोगों ने अपना प्रॉपर जो है फायर सर्विस की गाड़ी रहेगी, ड्यूटियाँ लगेंगी, पुलिस बल भी लगेंगे, सभी लोगों का अपने अपने दुकानों पर बालू पानी भी रखेंगे। तो ये चिन्हित जगह है, अगर जो है जो वहाँ करता है चिन्हित जगह पर अनुमति लेके करता है, नियमानुसार करता है, वो ठीक रहेगा। लेकिन जो नियम के विरुद्ध कर रहा है और आबादी के क्षेत्र में भंडारण कर रहा है, बिना लाइसेंस के कर रहा है, उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।